इस TailwindCSS एक कमाल की टेक्नोलॉजी है जिसको सीखना बेहद आसान है। इस वीडियो में मैं आप लोगों को TailwindCSS बताऊंगा और आप लोगों को ये बताऊंगा कि आपके वर्कफ्लो को बेहद आसान कैसे बना देता है। सीएसएस लिखना बेसिकली आप लोगों के लिए आसान कैसे बनाता है। आप लोग इस वीडियो को लाइक करके नीचे कमेंट सेक्शन में सिग्मा मैच भी जरूर लिख देना। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, लेट्स रोल the intro. सबसे पहले इस वीडियो में मेरा उद्देश्य आप लोगों को ये समझाना है कि TailwindCSS होता क्या है, मतलब क्यों मैं एक नई टेक्नोलॉजी सीखूं। और आप लोगों को मैं सबसे पहले ये जस्टिफाई करके दूंगा, आप लोगों को मैं कन्विंस करूंगा TailwindCSS सीखने के लिए कि ये एक्चुअल में यूज़फुल चीज़ है। तो TailwindCSS का यूज़ होता है जल्दी जल्दी वेबसाइट्स बिल्ड करने के लिए। अब जल्दी जल्दी का क्या मतलब है यहाँ पर, मैं अगर आप लोगों को वी एस कोड दिखाऊँ और आप लोग को बताऊं, इनफैक्ट याद दिलाऊं कि हम लोग किस तरह से जो डेवलपमेंट है वो करते हैं, तो हमें पता है कि भाई हम एक index dot H T M L file लिखते हैं, फिर एक सी एस एस लिखते हैं, बॉयलर प्लेट के अंदर हम लोग जो भी सी एस एस वगैरह है उसको लिंक करते हैं और लिंक करने के बाद हम उसको यूज़ करते हैं। बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। और जब भी हम डेवलपमेंट करते हैं तो हम यहाँ एच टी एम एल लिखते हैं, फिर सी एस एस में जाते हैं, सी एस एस लिखते हैं, फिर वापस आते हैं एच टी एम एल में, फिर सी एस एस में जाते हैं, फिर वापस आते हैं। तो यार मतलब देखो दिक्कत तो होती है। मतलब अगर मैं यहाँ पर एक डिव डॉट कंटेनर बनाऊँ और इसके अंदर लिखूँ हे हैरी, और मैं चाहता हूँ कि ये कंटेनर ब्लैक हो जाए या रेड हो जाए, तो मैं ऐसा कुछ नहीं कर सकता कि मैं यहाँ पर लिख दूँ ब्लैक और ये क्लास भी ना मुझे बनानी पड़े, डिफाइन ना करनी पड़े। अगर मैं ऐसा करूँ तो मुझे डिफाइन करनी पड़ेगी भाई, वरना ऐसे थोड़ी ना चलेगा। अगर मैं डॉट ब्लैक करूँ और मैं यहाँ पर बैकग्राउंड कलर ब्लैक कर दूँ, तो अगर मैं बैकग्राउंड कलर ब्लैक करूँगा तो इसका बैकग्राउंड ब्लैक हो जाएगा, कलर वाइट करूँगा कलर वाइट हो जाएगा। लेकिन मुझे डिफाइन करना पड़ेगा भाई, ऐसी तरह से तो भाई काम करती है H T M L C S S, हमने सीखा है। लेकिन कैसा रहे अगर मैं आप लोगों से कहूँ, मैं सबसे पहले इसका प्रीव्यू आपको दिखाता हूँ। देखो ये ऐसे दिख रहा है। क्या हो अगर मैं आप लोगों से कहूँ कि यार आपको ये भी लिखने की ज़रूरत नहीं है और आप यहाँ पे इस तरह की जो क्लासेस हैं वो यूज़ करते रहोगे और आपका यूआई बनता रहेगा, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको सी एस एस खोलने की ज़रूरत नहीं है, एंड इससे आपकी एप्लीकेशन पे कोई ओवरहेड नहीं आएगा, यानी कि यह प्रोडक्शन रेडी कोड जनरेट होगा। जो फाइनल कोड जनरेट होगा वो प्रोडक्शन रेडी होगा और आप उस कोड को प्रोडक्शन में इस्तेमाल कर पाएंगे, उससे बड़ी बड़ी वेबसाइट्स बना पाएंगे। चाहे फिर आप मतलब बिलियंस ऑफ यूजर्स वाला भी स्टार्टअप क्यों ना खोल लें, आप वो वेबसाइट भी उससे मेंटेन कर सकते हैं। इनफैक्ट मैं आपको बताऊंगा मिलियंस बिलियंस ऑफ यूज़र वाली एक वेबसाइट जो कि टेलविंड यूज़ करती है, बता ही देता हूँ यार, चैट जीपीटी, ठीक है। But let's get back to this कि यार ये होगा कैसे और ये है क्या। तो एक टेक्नोलॉजी है TailwindCSS करके। ये टेक्नोलॉजी क्या करती है कि एक बार आपने इसको सही से कॉन्फ़िगर वगैरह कर लिया तो आप यूटिलिटी क्लासेस का इस्तेमाल कर सकते हो। याद है हमारा प्रोजेक्ट स्पॉटिफाई क्लोन का, जिसमें मैंने यूटिलिटी क्लासेस बनाई थी। मैंने कहा था कि यार हम बार बार अलग अलग कंटेनर्स में डिस्प्ले फ्लेक्स कर रहे हैं, क्यों ना एक क्लास ही बना ली जाए फ्लेक्स, जिसमें लिखा होगा डिस्प्ले फ्लेक्स। क्यों ना हम जस्टिफाई सेंटर करके जस्टिफाई सेंटर करके जस्टिफाई बिटवीन सेंटर नाम की एक क्लास ही बना ले। और इस तरह की क्लासेस हमें एक बार बनानी पड़ेंगी, लेकिन हम यूज़ मल्टीपल टाइम्स करेंगे। TailwindCSS में ये क्लासेस उपलब्ध होती हैं, TailwindCSS में ये क्लासेस उपलब्ध होती हैं, तो आप लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हो बहुत ईजीली। और मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि इसको इस्तेमाल करना बेहद आसान है। तो क्या करेंगे हम, ऐसा क्या करें, तो सबसे पहले तो आप TailwindCSS की वेबसाइट पे आ जाओ, गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर दो और यहाँ पर आप लोगों को बहुत सारे तरीके मिलेंगे इसको यूज़ करने का। तो मैं आप लोगों को बहुत ही क्विक एक वेबसाइट दिखाता हूँ जिसका नाम है play dot TailwindCSS dot com है, actually play dot TailwindCSS dot com. और यहाँ पर क्या है कि आप इस तरह की यूटिलिटी क्लासेस का इस्तेमाल कर सकते हो। तो यार मुझे तो याद रखना पड़ेगा कि यूटिलिटी क्लासेस कौन सी हैं, कब हैं और क्या यूज़ करना है, किस क्लास में क्या लिखा है, ये मुझे कैसे पता चलेगा। तो आप क्या करो, अभी देखो अगर समझ में नहीं भी आ रहा है ना तो स्लोली स्लोली ग्रास्प करो जो मैं बता रहा हूँ आप लोगों को। आपने क्या करना है कि एक्सटेंशंस जो है उसमें लिखना है TailwindCSS IntelliSense. क्या लिखोगे, या टेलविंड लिखो, आ जाएगा ये अपने आप, और इसको इंस्टॉल कर लेना। मैंने तो ग्लोबली इंस्टॉल किया हुआ है क्योंकि मैं इसको काफ़ी टाइम से यूज़ करता हूँ। अब आपने एक बार ये कर लिया तो आप क्या कर सकते हो, टेलविंड को वाया CDN इस्तेमाल कर सकते हो। तो मैं अगर यहाँ पर लिखूँ CDN तो यहाँ पर PlayCDN नाम से आपको इंस्टॉलेशन आप करोगे तो एक PlayCDN का ऑप्शन है यहाँ पर। ये रिकमेंडेड नहीं है बट अभी के लिए भूल जाओ यार, अभी के लिए भूल जाओ। हम सिंपली क्या करेंगे, इस कोड को कॉपी करेंगे, जो पहला वाला कोड है, और इसको यहाँ पेस्ट कर देंगे, ठीक है। आपने एक बार ये कोड लिख दिया, यानी कि आपने लिखा है H one class is equal to text three XL. आपने कहा कि टेक्स्ट हो जाए मेरा थ्री एक्सएल, फॉन्ट हो जाए मेरी बोल्ड और अंडरलाइन कर दो इसको। आपने बस इतना लिखा और ये क्या करेगा, ऑटोमेटिकली इसमें CSS अप्लाई कर देगा। तो मैं आप लोगों को अगर इसका रिजल्ट दिखाऊं तो ये देखो कुछ इस तरह से दिख रहा है। तो हेलो वर्ल्ड अंडरलाइन हो गया, हेलो वर्ल्ड जो है यहाँ पर आप लोगों को बोल्ड भी दिख रहा है और जैसे जैसे आपने बोला वैसे वैसे ये हो रहा है। टेक्स्ट थ्री एक्सएल हो गया, फॉन्ट बोल्ड हो गया और अंडरलाइन भी हो गया। वाओ यार, दिस इज़ अमेजिंग. तो आई होप ये समझ में आया आप लोगों को कि इसका फ़ायदा क्या है। अब इसको इस्तेमाल कैसे करते हैं और इसके कॉन्सेप्ट्स को जल्दी से समझ लेते हैं। और फिर मैं आपको एक बात और बता दूं, इसकी क्लासेस आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, करते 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 आपको आ जाएंगी। और सबसे बढ़िया बात यह है कि आप जैसे जैसे टाइप करोगे इंटेलिसेंस आप लोगों को बताएगा, जो TailwindCSS का इंटेलिसेंस है वो आप लोगों को बताएगा कि किस तरह से आप क्या लिखोगे तो क्या होगा। तो यार हमने टेलविंड का एक टेस्ट ले लिया। अब आप लोग अगर play dot Tailwind C S S dot com पर जाओगे तो आप यहाँ पर कोई भी यूआई बना सकते हो। आपने सिंपली क्या करना है कि यहाँ पर सिंपली अपनी HTML लिखना शुरू कर देना है। जैसे मान लो मैं चाहता हूँ कि एक कंटेनर बनाना चाहता हूँ, मैं मैंने एक कंटेनर बनाया, इसके अंदर मान लो मैं एच वन डालना चाहता हूँ, मैं कहना चाहता हूँ हे हेलो वर्ल्ड, और इसके बाद मैं यहाँ पर लिखना चाहता हूँ एक पैराग्राफ और लिखना चाहता हूँ this is a para, this is a para. अब मैं चाहता हूँ कि यार जो मेरा कंटेनर है इसमें थोड़ी सी मार्जिन पैडिंग आ जाए, तो मैं अगर यहाँ पर एम एक्स ऑटो कर दूंगा तो ये सेंटर पे आ जाएगा, ठीक है। और अगर मैं इसको विड्थ हंड्रेड कर दूंगा तो इसकी विड्थ हंड्रेड हो गई, ठीक है। या मैं इसकी विड्थ को फुल भी कर सकता हूँ, मैं मिन विड्थ फुल भी कर सकता हूँ, जो कि क्या अप्लाई करेगा, देखो क्या अप्लाई करने वाला है ये भी यहाँ पर लिख कर आ रहा है। तो क्या CSS अप्लाई होगी, प्लस क्या आप लोगों ने लिखा वो सब आप लोगों को दिखता है। अब मान लो मैं इसका कलर चेंज करना चाहता हूँ एच वन का सिर्फ, और मैं पर्पल करना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, मैं लिखूंगा टेक्स्ट पर्पल, ठीक है, P R P U R लिखूंगा और कंट्रोल स्पेस दबाऊंगा। कंट्रोल स्पेस दबाऊंगा तो क्या होगा, मुझे सजेशंस मिलेंगे और मैं इसमें से कोई भी कलर सेलेक्ट कर सकता हूँ, इसका कलर चेंज हो गया। इसी तरह मैं इसका बैकग्राउंड दे सकता हूँ एक क्लास लगा के बी जी डैश, और मान लो मैं इसका बैकग्राउंड करना चाहता हूँ for some reason grey with opacity of say on scale of fifty to nine fifty की ओपेसिटी मैं लेना चाहता हूँ, मान लो चार सौ, तो वो उतना ही गाढ़ा ग्रे मुझे जनरेट करके दे देगा जितना मुझे चाहिए। और एग्जैक्टली ये कौन सा कलर है ये आप देख लो, यहाँ पर लिखा हुआ है बैकग्राउंड कलर क्या है आर जी बी, और यहाँ पर आप लोग को देखने को मिल रहा है कि क्या एग्जैक्ट वैल्यूज़ ये यूज़ कर रहा है बेसिकली, ठीक है। तो ये हमें मिला देखने को, I hope समझ में आ गया आप लोगों को। और इसी तरह से डेवलपमेंट हम करते हैं, रैपिड डेवलपमेंट होता है, रैपिड डेवलपमेंट, ठीक है। हम करेंगे, सब कुछ करेंगे, आपको मैं बताऊंगा, लेकिन मैं सबसे पहले आप लोगों को TailwindCSS को सही से यूज़ करना सिखाता हूँ कि यार जब आप अपने एक प्रोजेक्ट में यूज़ करोगे टेलविंड को तो कैसे करोगे। तो अभी के लिए आप इसको भूल जाओ। अब आप कहोगे यार भूल क्यों जाऊँ, अभी तो बताया आपने, भूलूँ क्यों। कभी भी आपको टेलविंड से कुछ भी एक्सपेरिमेंट करना है, ये आपका साथी है play dot Tailwind C S S dot com. यहाँ पर आप कुछ भी बना सकते हो। जैसे मैं अगर मान लो एक वेबसाइट आपको बताता हूँ, TailBlocks डॉट सी सी, मैंने गलत लिख दिया यार, मैंने गलत स्पेलिंग लिख दी, TailBlocks डॉट सी सी। इसमें क्या होता है ना कि आपको TailwindCSS के इस तरह के कंपोनेंट्स मिल जाते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हो ये कुछ टेलविंड के कंपोनेंट्स हैं जो आप लोग को देखने को मिल जाते हैं। तो मैं क्या करूँगा कि इसको कॉपी करूँ अगर इसके कोड को, मान लो मैं इसके कोड को कॉपी कर लूँ तो एग्जैक्टली मुझे ये मिल जाएगा TailwindCSS के द्वारा बना हुआ। देखो ये मिल गया मुझे, कितनी क्लीन चीज़ है ये, मुझे टेलविंड की सहायता से बना हुआ मिल गया without any external C S S। सिर्फ एच टी एम एल में मैं कोडिंग करता हूँ। तो टेलविंड का एसेंस क्या है कि आप सिर्फ एच टी एम एल में रहकर कोडिंग करोगे, आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और जब आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, फाइल्स को स्विच करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो आपके जो डेवलपमेंट है उसकी स्पीड बढ़ेगी। और जब आपकी डेवलपमेंट की स्पीड बढ़ेगी, you are going to feel good, you are going to feel confident, और आपको मज़ा आएगा कोड करने में। तो टेलविंड में मैं अपने एक्सपीरियंस से आप लोगों को बताता हूँ कि यूआई लिखने में मज़ा आता है। बट क्या फिर हमने जो सी एस एस सीखी वो बेकार थी? अरे नहीं भाई, सी एस एस जो है वही इस्तेमाल हो रही है यहाँ पर। देखो अगर आप समझोगे ही नहीं कि कौन सी प्रॉपर्टी लगानी है, सबसे पहले आप लोग सी एस एस की कौन सी प्रॉपर्टी लगाना चाहते हो ये अपने दिमाग में लाओगे, फिर उसके करस्पॉन्डिंग यूटिलिटी क्लास कौन सी है ये देखोगे। तो अगर मान लो मुझे लगानी है, मान लो फ्लेक्स लगाना है मुझे, और फ्लेक्स में मुझे सेंटर करना है किसी चीज़ को, तो मैं पहले फ्लेक्स लगाऊंगा जो कि सिर्फ एक डिस्प्ले फ्लेक्स करेगा, यानी कि मुझे अपनी सी एस एस में जाकर ये डिफाइन करने की ज़रूरत नहीं है कि इसका डिस्प्ले फ्लेक्स कर दो। एंड सिमिलरली अगर मुझे फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम करनी है तो मैं फ्लेक्स डैश कॉल कर दूंगा। अब आप कहोगे यार मैं क्या ये याद रखता फिरूंगा, तो याद नहीं रखते फिरोगे आप। उसी के लिए हमने इंस्टॉल करी है TailwindCSS इंटेलिसेंस। देखते रहो इस वीडियो को, मैं आप लोग को बताता हूँ कि किस तरह से हम लोग जो है टेलविंड को चलाएंगे इन प्रोडक्शन। तो आप लोग अगर यहाँ पर आओ, NPX के बारे में आप लोग को मैं बताता हूँ, जिसको कहते हैं नोड पैकेज एग्जीक्यूट, यानी बिना किसी पैकेज को इंस्टॉल करे अगर आप लोग यूज़ करना चाहते हो तो NPX से आप एग्जीक्यूट कर सकते हो। 5.2 से अब आपने नोड अगर इंस्टॉल किया हुआ है, एन पी एम इंस्टॉल किया हुआ है, तो आपको NPX मिलेगा। तो चेक करते हैं भाई हमने कौन सा इंस्टॉल किया हुआ है।
और हमने किया हुआ है लेटेस्ट वर्जन तो हमें NPX मिलेगा। तो मैं अगर N P M minus minus version लिखूँ यहाँ पर तो देखो हमने तो भाई 8.16 किया हुआ है। तो मैं अगर N P X minus minus version लिखूँ यहाँ पर तो आप लोग को NPX का वर्जन भी मिल जाएगा। तो NPX का मतलब क्या है कि आप N P M install global ना करे बिना ही चला लोगे। तो मैं आ जाता हूँ यहाँ पर Tailwind की वेबसाइट पे और Tailwind C L I से आप लोग को दिखाता हूँ किस तरह से TailwindCSS यूज़ करना है। तो Tailwind कुछ नहीं है, एक नोड जे एस पैकेज ही है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एन पी एम इनिट करेंगे minus Y. N P M init minus Y करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर इंस्टॉल करेंगे N P M install minus D TailwindCSS। और TailwindCSS को इंस्टॉल करने के बाद हमने ये कर लिया इंस्टॉल TailwindCSS को। और मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि माइनस डी करने से क्या होता है कि ये as a dev dependency install होता है, जिसका मतलब ये हुआ कि ये अगर आप पैकेज डॉट जेसन खोल के देखोगे तो ये मार्क कर देगा इसको कि भाई ये वाला जो हमारा पैकेज है ये as a dev dependency install हो रहा है, सिर्फ डेवलपमेंट के टाइम पर हम लोग इसको यूज़ करने वाले हैं। इसका यूज़ ये होता है कि जब आप प्रोडक्शन में अपनी ऐप्स को डिप्लॉय करोगे तो ओवरहेड इतना ज़्यादा नहीं आएगा। तो देखो यहाँ पर डेव डिपेंडेंसीज में TailwindCSS आ गया है। चलो भाई बहुत बढ़िया बात है। अब आप कहोगे कि भाई TailwindCSS को इनिशियलाइज कर दो, तो आप कहोगे N P X Tailwind C S S init, और अगर आप लोग N P X Tailwind C S S init minus Y लिखोगे तो क्या होगा, माइनस p लिखोगे सॉरी, तो क्या होगा, पोस्ट सी एस एस की भी फाइल जनरेट हो जाएगी। But let's forget about it for now. और अभी हमने क्या किया, जैसे ये चलाया तो हमें एक फाइल मिल गई। इस फाइल पे हम तब आएंगे जब हमें TailwindCSS को कस्टमाइज़ करना होगा। फॉर now हमें TailwindCSS को कस्टमाइज़ नहीं करना है, तो इसीलिए यहाँ पर हमने इसको ऐसे ही लिख दिया है। ठीक है, बढ़िया। अब हम क्या करेंगे कि ये हमारी ऑटोमेटिकली जनरेट हो गई है tailwind dot conf dot J S। अब हम एक इनपुट फाइल बनाएंगे, तो हम एक S R C slash input dot C S S ये बनाएंगे। एस आर सी, मान लो मैं यहाँ पर एस आर सी बनाता हूँ, इसके अंदर एक इनपुट डॉट सी एस एस बनाता हूँ। बाय द वे आप फाइल को ऐसे भी बना सकते हो, सिर्फ जैसे मान लो मैंने लिखा folder slash file dot J S, तो फोल्डर ऑटोमेटिकली बन जाएगा। बट यार आदत सी लगी हुई है मेरी, तो मैं पहले फोल्डर बनाता हूँ फिर फाइल बनाता हूँ, पता नहीं क्यों। अब ये क्या है, ये तो सी एस एस है ही नहीं यार, क्या कर रहे हो यार आप कहोगे ये सी एस एस नहीं है, लेकिन ये क्या है बेसिकली, ये कंपाइल होगी सी एस एस में। तो आप क्या कह रहे हो कि TailwindCSS बेस को इंक्लूड करो, TailwindCSS के कंपोनेंट्स को इंक्लूड करो और सारी यूटिलिटी क्लासेस को आ, कर दो आप इंपोर्ट। और इस सी एस एस में एडिशनली आप कुछ ऐड करना चाहते हो तो आप इस फाइल में सी एस एस लिख सकते हो। एट द एंड ये कंपाइल होगी टू अ क्लीन ब्राउज़र के द्वारा अंडरस्टैंड की जाने वाली सी एस एस में। ठीक है, तो वेट करते हैं आ, हम लोग थोड़ा, और आप लोगों को मैं बताऊंगा कैसे ये सब होने वाला है। अब देखो जब आप ये कमांड चलाओगे ना N P X Tailwind C S S minus I ये और माइनस ओ ये और माइनस माइनस वॉच, ये कमांड बेसिकली क्या कर रहा है, ये कमांड ये कह रहा है कि भाई देखो ऐसा है कि फाइलों को वॉच करो। क्या करो, फाइलों को वॉच करो। किन फाइलों को वॉच करो, उन फाइलों को वॉच करो जो कि मैंने Tailwind कॉन्फ़िग में बताई है। कौन सी बताई है Tailwind कॉन्फ़िग में, कुछ भी नहीं दिखा मुझे तो। तो Tailwind कॉन्फ़िग में आपको बताना पड़ेगा किन फाइलों को वॉच करना है। तो ये वाली जो लाइन यहाँ पर लिखी है ना इन्होंने, इन्होंने कहा है कि भाई उन फाइल्स को वॉच करो जिसमें एच टी एम एल और जे एस हो।
उन फाइलों को वॉच करो, सारी उन फाइलों को वॉच करो जिसमें एच टी एम एल और जे एस एक्सटेंशन हो। तो ये जो लिखा हुआ है कोड वो ये कह रहा है, ठीक है। तो हम कह रहे हैं कि भाई एस आर सी फोल्डर के अंदर एच टी एम एल हो या जे एस हो, उसको आप क्या करो, वॉच करो। लेकिन मैं भी यहाँ पर क्या करूँगा कि dot slash S R C हटा दूंगा। मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, मैं यहाँ पर कर दूंगा star dot H T M L और जे एस, यानी कि सारी एच टी एम एल फाइल्स को और जे एस फाइल को, जे एस भी हटा देता हूँ, मैं सिर्फ एच टी एम एल लिख रहा हूँ अभी। तो मैं कहूँगा कि सिर्फ एच टी एम एल फाइल्स को वॉच करो। हम रिएक्ट वगैरह करते हैं तो हमें जे एस को भी वॉच करना पड़ता है, बट अभी मैंने यहाँ पर सिंपली इतना कहा है कि सारी एच टी एम एल फाइल्स को वॉच करो। और जब मैं ये कह दूँगा तो क्या होगा कि मेरा Tailwind कॉन्फ़िगरेशन में मैंने बता दिया Tailwind को। अब जब मैं ये कमांड चलाऊंगा N P X Tailwind C S S minus I और this minus O this minus minus watch, तो ये क्या करेगा कि ये एच टी एम एल फाइलों को देखेगा और एच टी एम एल फाइलों को यहाँ पर देखने के बाद ये क्या करेगा कि सारी फाइल्स को देखेगा और एक आउटपुट फाइल जो है जनरेट करेगा। ये आउटपुट फाइल मुझे यहाँ पर बस इंक्लूड करनी है अपनी बॉयलर प्लेट में, बस। और मैं ये बात दोबारा समझाऊंगा आपको। मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, लिंक से करूँगा इसको इंक्लूड, लिंक सी एस एस लिखूंगा और मैं यहाँ पर लिखूंगा S R C slash output dot C S S, ठीक है। तो ये मैंने किया है और मैं यहाँ पर लिखूंगा डिव डॉट कंटेनर और यहाँ पर लिखूंगा डिव डॉट और यहाँ पर मान लो मैं लिखूंगा टेक्स्ट ब्लैक और ये लिखता हूँ मान लो मैं, और इससे क्या होगा कि टेक्स्ट ब्लैक हो जाएगा। मान लो ये लिखा, टेक्स्ट वाइट करता हूँ, ब्लैक तो बाय डिफ़ॉल्ट होता ही है, वाइट लिखूंगा और मैं ज़रा इसको प्रीव्यू करके आप लोग को दिखाता हूँ। तो यहाँ पर टेक्स्ट वाइट नहीं हुआ, Tailwind नहीं चली। Let me see what went wrong, तो क्या गलत मैंने किया यहाँ पर। अभी यहाँ पर मुझे एक वार्निंग दे रहा है, कह रहा है भाई ऐसे मत लिखो, ये ग्लॉब पैटर्न जो है गलत लिखा हुआ है। तो अगर मुझे एक फाइल को मैच कराना है तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर ये हटाऊंगा और मुझे इस तरह से लिखना पड़ेगा star dot H T M L. मैं कह रहा हूँ सारी एच टी एम एल फाइलों को जो है वॉच करो। अब मैं इसको रीलोड करूँगा जैसे ही, तो देखो यहाँ पर टेक्स्ट वाइट हो गया। तो मैं इसको ना बी जी इसका रेड कर देता हूँ, यहाँ पर बी जी रेड मैं लिखने की कोशिश करता हूँ। अब मैंने यहाँ पर बी जी लिखा और डैश लिखा और रेड लिखा, तो आप देखो यहाँ पर मुझे सजेशन मिल रही है। मान लो मैं ये वाला सेलेक्ट करता हूँ तो देखो इसका बैकग्राउंड रेड हो गया। तो मैं इस तरह की यूटिलिटी क्लासेस यूज़ कर करके कर करके क्या करूँगा कि सारे सी एस एस लिखना अवॉइड कर दूंगा। तो मुझे सी एस एस बिल्कुल भी लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब मुझे पता है कि यहाँ पर क्या है, मुझे मान लो एक कंटेनर बनाना है जिसको मुझे एक फ्लेक्स बॉक्स बनाना है, तो मैं फ्लेक्स लिख दूंगा। फिर मुझे फ्लेक्स डायरेक्शन को करना है कॉलम, तो मैं फ्लेक्स कॉल कर दूंगा। और यहाँ पर देखो फ्लेक्स कॉल किया, मैं होवर करके सिंपली पता लगा सकता हूँ इसने क्या अप्लाई किया। अब Tailwind का सेटअप आप लोग को थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लगेगा, तो let me create a file called setup dot M D, setup dot M D. अरे यार ये क्या हो रहा है, सेटअप डॉट एम डी बनाना है भाई, कुछ और नहीं करना। अब सेटअप डॉट एम डी में मैं क्या करूँगा, आप लोगों को दिखाऊंगा कि how to setup TailWind CSS। तो सबसे पहला स्टेप क्या करना है आपको, स्टेप वन क्या है? Step one is to simply install. तो मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ कि भाई पहले मैंने ये रन किया, फिर मैंने ये रन किया TailwindCSS इनिट, और मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखाता हूँ कि मैंने सबसे पहले क्या किया कि रन दी फॉलोइंग कमांड्स। तो मतलब ना एक जगह पर आ जाएगा आपको। अब आप कह सकते हो ये बात कि यार आप डॉक्यूमेंटेशन को दोबारा से रिक्रिएट क्यों कर रहे हो, तो यार मैं डॉक्यूमेंटेशन को बिल्कुल रिक्रिएट नहीं कर रहा हूँ, मैं जस्ट ये चाहता हूँ कि आप लोगों के लिए ईजी हो जाए। तो यहाँ पर आपको N P X Tailwind C S S init ये चलाना है, और उसी के साथ साथ ये दूसरा वाला कमांड क्यों नहीं आया भाई, क्या चल रहा है ये दूसरा कमांड क्यों नहीं आया? हम्म, यहाँ पर मैं अगर एंटर मारूँ एन पी, ये क्या हो रहा है भाई, एन पी एम वाला कमांड क्यों नहीं आया? हाँ अब आ गया, ठीक है। तो N P M install Tailwind C S S, N P X Tailwind C S S init, ये आप लोग को चलाना है। फिर स्टेप टू क्या होगा, स्टेप टू आप लोगों ने क्या करना है कि एक बार आपने TailwindCSS का प्रोजेक्ट, सॉरी नोड जे एस का प्रोजेक्ट बना लिया और ये दोनों रन कर दिए, तो अगला क्या है कि आपको अपडेट करना है। अपडेट टेलविंड डॉट, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, अपडेट करो, update Tailwind dot conf dot J S file to, और मैं इसको ज़रा बंद करता हूँ और मैं आपको बताता हूँ कि config dot J S actually to, कहाँ गया भाई setup dot M D, to include this line, to include this line, to include this line. तो हमें क्या करना है कि ये वाली लाइन इंक्लूड करानी है, तो मैं यहाँ पर ये करूँगा और इसके बीचों बीच जो है लिख दूंगा कंटेंट, ये करना है हमको ताकि सारी H T M L files match हो जाएं। फिर स्टेप थ्री क्या है, स्टेप थ्री क्या है, come on, step three, step three, step three is to, step three is to create S R C slash input dot C S S, create S R C slash input dot C S S to include, क्या इंक्लूड करवाओगे आप, ये इंक्लूड करवाओगे, ठीक है। स्टेप फोर क्या है, स्टेप फोर है कि आप क्या करोगे, include the output dot C S S file to your H T M L, ठीक है। कौन सी output dot C S S, S R C slash output dot C S S. आप इनकी लोकेशंस चेंज भी कर सकते हो। और इसके बाद आपको क्या करना है, स्टेप फाइव क्या करना है, रन, अबे कहाँ गया रन, इतनी ठंड पड़ रही है एक तो, रन दी फॉलोइंग कमांड, उंगलियां ही नहीं काम कर रही हैं, इतनी ठंड लग रही है मुझे। और ये कॉपी करूंगा मैं, और मैं सिंपली क्या कह रहा हूँ, मैं सिंपली ये कह रहा हूँ कि भाई देखो ऐसा है कि ये जो कमांड है ना इसको रन कर दो। तो मैं इसको अगर यहाँ पर प्रीव्यू करूँ तो ये इस तरह से चल गया। तो देखो ये कमांड्स रन करने हैं आपको, N P M install Tailwind, N P M Tailwind C S S init, content ये हो गया, और फिर आपको ये बना देना है और ये इंक्लूड कर देना है उसमें, और बस ये चला देना है, ठीक है। तो ये क्या करेगा, ये वाला कमांड क्या करेगा, ये वाला कमांड कहेगा कि भाई मैं ना इनपुट डॉट सी एस एस को देखता रहूँगा और इनपुट डॉट सी एस एस को देखूंगा और इस फाइल को देखूंगा। कौन सी फाइल को, इस फाइल को देखूंगा जिसको मुझे वॉच करना है।
इसमें देखूंगा कौन सी फाइल इंक्लूडेड है, एच टी एम एल सारी करनी है, ठीक है, सारी एच टी एम एल में देखूंगा कौन कौन सी यूटिलिटी क्लासेस यूज़ हो रही हैं और सिर्फ वही यूटिलिटी क्लासेस को कंपाइल करके आउटपुट में डालूंगा ताकि आपका बंडल साइज कम रहे। अब आप कहोगे क्या कह रहे हो यार, समझ में नहीं आ रहा है। मैं समझाता हूँ आप लोगों को। देखो हो क्या रहा है यहाँ पर, देखो दो, दो रास्ते थे हमारे पास। एक तो हम क्या कर सकते थे, सब कुछ ही इंक्लूड कर दो, सारी यूटिलिटी क्लासेस। मान लो एक लाख यूटिलिटी क्लासेस है तो एक लाख की एक लाख यूटिलिटी क्लासेस इंक्लूड कर दो। अब आप कहोगे यार मैं तो सिर्फ बीजी ग्रे यूज़ कर रहा हूँ, सारी यूटिलिटी क्लासेस क्यों पटक दी मेरे प्रोजेक्ट में? भाई मेरे जो यूजर्स हैं उनका लोड टाइम कितना बढ़ जाएगा ये तो देखो। मेरे यूजर्स मतलब सिर्फ चार कैरेक्टर्स या आठ दस कैरेक्टर्स सिर्फ रिक्वेस्ट कर रहे हैं, तुमने सारी क्लासेस शिफ्ट कर दी ब्राउजर में, उनका नेट खर्च होगा, मेरी साइट स्लो होगी। भाई समझता हूँ मैं इस बात को, इसीलिए ये पूरा हमें झंझट करना पड़ा। और ये झंझट अब झंझट नहीं रह गया क्योंकि मैंने सेटअप डॉट एम डी बना दी है, जो कि आप लोग को इस तरह से देखने को मिलेगी। और आपने क्या करना है, सिर्फ इन कमांड्स को चलाना है। ऑब्वियसली नोड जेएस प्रोजेक्ट तो बनाना ही पड़ेगा, इन कमांड्स को चलाना है। फिर आपको ये अपडेट करना है कि भाई मुझे सारी एच टी एम एल फाइल्स को इंक्लूड करना है। फिर आपने ये जो, अ, टेलविंड का Source Code है वो लगाना है, और वो लगाने के बाद आपने क्या करना है, आउटपुट फाइल को अपनी एच टी एम एल फाइल में लगा देना है। और इसके बाद आपने क्या करना है कि ये कर देना है, यानी कि वॉच करता रहे। अब ये कमांड आपका चलता रहना चाहिए, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये कमांड आपका चलते रहना चाहिए और ये रिबिल्ड करता रहेगा। जैसे जैसे आप नई चीज़ ऐड करते रहोगे ये रिबिल्ड करता रहेगा और output dot C S S change होती रहेगी। मान लो मैं output dot C S S को डिलीट कर दूँ, जिसमें आपको ये बात प्रूव करके दिखाना चाहता हूँ कि output dot C S S बन जाएगी जैसे ही मैं यहाँ पर कुछ चेंज करूँगा। तो मान लो मैंने यहाँ पर अगर एक स्पेस भी ऐड कर दिया तो ये रीबिल्ड करेगा। देखो मैंने स्पेस ऐड कर दिया, ये रीबिल्ड करेगा, कर रहा है rebuild, output dot C S S बन गई। अब अगर मान लो मैंने यहाँ पर लिख दिया टेक्स्ट और डैश लिखा और पर्पल कलर का मान लो चाहता हूँ मैं टेक्स्ट हो जाए, तो मैंने टेक्स्ट पर्पल 900 लिखा, तो ये एक्सटेंशन क्या कर रही है मुझे बता दे रही है कि भाई आपका टेक्स्ट पर्पल ये इस कलर का दिखेगा, यही कलर चाहते हो ना आप, हाँ यही कलर चाहता हूँ, तो मैं टेक्स्ट पर्पल लिखूंगा और रीबिल्ड कर दिया इस कमांड ने, ठीक है। तो अब यार ये कमांड काफ़ी लंबा है, आपको यार ये कमांड भूल जाऊँगा मैं बार बार और क्या करूँ मैं, मुझे समझ नहीं आ रहा, मतलब ये कमांड मैं क्या लेके घूमूँ, तो आप लेके मत घूमो इस कमांड को। आप क्या करो कि ये जो कमांड है ना, इस कमांड को करो कॉपी, और मैं आपको एक निंजा टेक्निक बताता हूँ जो कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, बट एक बार और बताता हूँ। स्क्रिप्ट्स में आप क्या कर दो ना, एक बिल्ड नाम की स्क्रिप्ट बना दो। क्या करो, एक बिल्ड नाम की स्क्रिप्ट बना दो, और वो स्क्रिप्ट क्या है, वो ये स्क्रिप्ट है। तो आपने बिल्ड के अंदर ये स्क्रिप्ट बना दी। तो जब आपने बिल्ड के अंदर ये स्क्रिप्ट बना दी तो आप जब N P M run build करोगे, मैं यहाँ पर दिखाता हूँ आपको, अब आप कहोगे N P M run build, तो क्या होगा, N P M run build करने से ये कमांड चलेगा और चलता रहेगा। तो आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आपको बस N P M run build याद रखना है। अब यार ये तो याद रख ही लोगे ना, हाँ रख लोगे आप, बहुत अच्छे हो, ठीक है। तो चलो यार कुछ बनाते हैं इसका यूज़ करके यार Tailwind का। अब इसमें ना बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि मैंने आपको नहीं बताई। कौन सी चीज़ें नहीं बताई मैंने आपको, चलो कुछ अच्छा बनाते हैं इस बार, ठीक है। सब कुछ मिटाते हैं यहाँ से, और अब हम Tailwind क्योंकि यूज़ कर सकते हैं, और आपको पता भी चलेगा जब मैं बनाऊंगा कुछ Tailwind को यूज़ करके, आपको पता भी चलेगा कि यार ये कितनी मज़ेदार चीज़ है। मान लो मैं चाहता हूँ मेरा एक नैव बार से मेरी वेबसाइट शुरू हो, फिर एक मेन पेज मेन हो मेरी वेबसाइट में, फिर एक फुटर हो।
ठीक है, मान लो मैं ये चाहता हूँ, और नैव बार में मान लो मैं चाहता हूँ एक मेरा यू एल हो, एल आई में मैं लिखूँ होम, और इसको मैं डुप्लीकेट करूँ, यहाँ पर लिखूँ अबाउट, वही जो हम अपना करते हैं यार वेबसाइट में, अबाउट लिखूँ, फिर यहाँ लिखूँ कॉन्टैक्ट अस। तो यू एल नैव, ये अगर इस वेबसाइट को मैं अगर गलती से भी प्रीव्यू कर दूँ तो ये ऐसी दिखेगी, और मैं ऐसी नहीं चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ मेरा नैव बार पर्पल कलर का हो। ज़रा मैं इमेजिन करता हूँ अपनी वेबसाइट को, पर्पल कलर का मेरा नैव बार हो, यहाँ पर कुछ लिखा हुआ हो, मतलब अच्छी सी वेबसाइट हो यार, ऐसी वेबसाइट कौन चाहता है, ठीक है, ऐसी वेबसाइट तो आप भी विजिट करना नहीं चाहोगे। तो मैं क्या करता हूँ, नैव बार को आ, सबसे पहले स्टार्ट करता हूँ मैं बैकग्राउंड कलर देना। तो मैं बैकग्राउंड पर्पल लिखता हूँ, पी यू आर लिखूँगा, ये वाला चुन लेता हूँ, हाँ ये अच्छा लग रहा है। बैकग्राउंड पर्पल हुआ नैव बार का, हाँ यार पर्पल हो गया। टेक्स्ट वाइट कर देता हूँ ताकि ये वाइट हो जाए। टेक्स्ट वाइट करूंगा तो देखो ये टेक्स्ट वाइट हो गया इसका, हाँ टेक्स्ट वाइट हो गया। अब मैं चाहता हूँ कि जो यू एल है ना ये एक फ्लेक्स बॉक्स बन जाए। फ्लेक्स बॉक्स क्यों बनाना चाहूँगा इसको मैं, ताकि ये ऐसे हो जाए। Wow it is working, wow यार मज़ा आ गया। अब मैं चाहता हूँ यार कि इसमें क्या हो ना कि सारी की सारी जो ये मेरे एल आईज है ना इनमें स्पेस आ जाए, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, इनमें स्पेस एक्स थ्री लगा दूंगा क्लास। ये क्लास क्या करती है, space X three, space X three क्या करेगी, इसके सारे चिल्ड्रन में स्पेस दे देगी। देखो ये कुछ ऐसा हो जाएगा, तो इसमें ना स्पेस आ जाएगी। तो देखो स्पेस एक्स जितनी मैं ज़्यादा बढ़ाता जाऊंगा, मतलब ये एक कॉम्प्लेक्स सी एस एस लिखी हुई है, अगर आप इसको समझो भी तो कोई बड़ी चीज़ नहीं है, आप समझ जाओगे इसको। लेकिन ये क्या कर रहा है कि मार्जिन राइट और मार्जिन लेफ्ट अप्लाई कर रहा है, बस कैलकुलेशंस करके कुछ देख लेना, इसको भी आप डाइजेक्ट कर सकते हो। बट कुल मिला के स्पेस एक्स थ्री याद रखो, जो क्या करती है, जितने भी चाइल्ड एलिमेंट्स हैं उनमें लेफ्ट राइट में क्लासेस दे देती है। How cool is that. अब मान लो मैं चाहता हूँ कि यार मेरा एक लोगो होता है यहाँ पर, ठीक है, एक लोगो होता तो कितना अच्छा होता, और यहाँ पर लिखा होता CodeWithHarry, ठीक है, CodeWithHarry लिखा होता यहाँ पर लोगो में, और ये जो लोगो है वो यहाँ पर आता और ये सब यहाँ आता। मैं चाहता हूँ ये सब यहाँ पर आता यार एंड में, तो मैं क्या करूँगा, इसको बना दूंगा फ्लेक्स, और मैं क्या करूँगा फ्लेक्स करके जस्टिफाई, क्या करूँगा, जस्टिफाई बिटवीन कर देता हूँ। बिटवीन तो नहीं करता हूँ यार, ये तो बिल्कुल ही चिपक गया। जस्टिफाई अराउंड करता हूँ, तो ये क्या ऐड करेगा, होवर करके देखता हूँ, अच्छा स्पेस अराउंड ऐड करेगा, स्पेस अराउंड ऐड करेगा ये। लेकिन अब मैं अगर यहाँ पर इंस्पेक्ट करके देखूँ और मैं देखूँ अगर यहाँ पर, ज़रा मैं वीडियो ऑफ करूँ अपना ताकि आप लोग को भी दिखे नीचे का, तो देखो यार ये फ्लेक्स मैंने बनाया, ठीक है, ये एक फ्लेक्स बॉक्स है, ये है और ये एक फ्लेक्स बॉक्स है। अब मैं चाहता हूँ कि यार जो जस्टिफाई कंटेंट हो ना, जस्टिफाई कंटेंट को मैं देखता हूँ space around, okay space around भी नहीं चाहिए मुझे, बिटवीन देखता हूँ यार, between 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 space between भी लिखता हूँ, हाँ स्पेस बिटवीन चाहिए मुझे, आई नीड स्पेस बिटवीन, तो जस्टिफाई बिटवीन लिख दूंगा मैं। तो जब मैं जस्टिफाई बिटवीन यहाँ पर लिख कर रीलोड करूँगा ना, तो ये क्या होगा, जस्टिफाई बिटवीन ये वाली क्लास ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएगी और ये मेरी आउटपुट डॉट सी एस एस में भी ऑटोमेटिकली आती रहेगी। बस मुझे क्या करना है, N P M run build को चालू रखना है और वो मेरा चालू है। और फाइनली मैं क्या करूँगा, जब मेरा डेवलपमेंट पूरा हो जाएगा, इस आउटपुट डॉट सी एस एस को मैं इंक्लूड कर दूंगा और अपने प्रोजेक्ट में क्या करूँगा, अपने प्रोजेक्ट में शिप कर दूंगा, एज सिंपल एज दैट। तो ये काफ़ी अच्छा वर्क फ्लो माना जाता है। अब इससे क्या मैं Responsive Websites बना सकता हूँ? The answer is Yes you guessed it right, yes you can. कैसे कैसे बनाओगे, कैसे बनाओगे Responsive Websites? आपको बताता हूँ कैसे बनाओगे Responsive Website. तो यार देखो, आप इसको छोटा करोगे ना जब विड्थ को, आप चाहते हो कि CodeWithHarry ऊपर आए और ये होम वगैरह नीचे गिर जाए, ठीक है। तो मैं ज़रा इसको ना सत्ताईस परसेंट हो रखा है, इसको मैं हंड्रेड परसेंट करता हूँ। तो आप इसको छोटा करोगे, आप चाहते हो CodeWithHarry ऊपर रह जाए और ये नीचे गिर जाए, तो आप क्या करोगे, जो आपने लिखा है आप कहोगे ये सारी क्लासेस तभी अप्लाई हो जब आप एक सर्टेन ब्रेक पॉइंट को हिट करो। अब ये ब्रेक पॉइंट क्या होता है? Tailwind में ब्रेक पॉइंट्स का कॉन्सेप्ट होता है। ब्रेक पॉइंट्स मैं यहाँ पर नहीं, इसी में सर्च करता हूँ ब्रेक पॉइंट्स, ब्रेक पॉइंट्स, और यहाँ पर मैं दिखाता हूँ आप लोग को एक एमडी होता है ब्रेक पॉइंट, और यहाँ पर ब्रेक पॉइंट्स कहाँ पर है मैं ये देखना चाहता हूँ बस, ब्रेक पॉइंट्स, ठीक है। रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन में ब्रेक पॉइंट्स कहाँ कहाँ पर होते हैं, कोर कॉन्सेप्ट्स में आपको यूजिंग कस्टम ब्रेक पॉइंट्स है ये, तो मैं जस्ट चाहता हूँ ब्रेक पॉइंट्स के बारे में जानना, ब्रेक पॉइंट्स कौन कौन से होते हैं। तो देखो ये ब्रेक पॉइंट्स होते हैं, एक एस एम है, एक एम डी है, एल जी है, एक्स एल है, टू एक्स एल है। क्या है ये? एस एम लागू होता है सिक्स फोर्टी पिक्सल्स तक बस, ठीक है, सिक्स फोर्टी पिक्सल से, सॉरी not तक, से। अब मैं आपको बताता हूँ, जैसे मान लो मैंने यहाँ पर लिख दिया एस एम, अब मान लो मैं कहता हूँ कि ये सिर्फ एम डी में हो, इसका ये तो मैं नहीं चाहूँगा एम डी में हो, मैं चाहूँगा कि जो फ्लेक्स बॉक्स है ये वो रहे, लेकिन जस्टिफाई बिटवीन जो रहे ना ये, ये एम डी तक रहे, ठीक है। और ये बाय डिफॉल्ट क्या होगा, ये फ्लेक्स कॉलम रहेगा, लेकिन एम डी में आकर क्या होगा, ये फ्लेक्स रो हो जाएगा। ये क्या होगा, फ्लेक्स रो हो जाएगा एम डी में आकर। एक बहुत ही सिंपल से एग्जांपल से इसको समझाता हूँ यार, लेट्स नॉट ओवर कॉम्प्लिकेटेड. एक बहुत ही सिंपल से एग्जांपल से इसको समझाता हूँ और मैं मेन के अंदर आऊँगा, मैं लिखूंगा डिव डॉट कंटेनर। मैं कहूँगा जो ये मेरा कंटेनर है इसके अंदर लिखा है I am main, ठीक है। मान लो मैंने लिख दिया I am main इसके अंदर, और क्या है कि इसके, इसका बैकग्राउंड कर देते हैं रेड। मैंने इसका बैकग्राउंड रेड छः सौ कर दिया, तो इसका बैकग्राउंड रेड छः सौ हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं कहता हूँ इसका बैकग्राउंड रेड तो छः सौ है, लेकिन एस एम ब्रेक पॉइंट जैसे ही हिट होगा इसका बैकग्राउंड हो जाए पर्पल, ठीक है। इसका बैकग्राउंड क्या हो जाए, पर्पल हो जाए। तो मैं कह रहा हूँ कि एस एम ब्रेक पॉइंट जैसे ही हिट होगा इसका जो बैकग्राउंड है वो क्या हो जाएगा, पर्पल हो जाएगा। तो मैंने एस एम करके लिख दिया बी जी पर्पल, ठीक है। बाय डिफॉल्ट इसका बी जी रेड था, एस एम जैसे ही हिट होगा बी जी पर्पल ही हो जाएगा, ठीक है। तो ऑब्वियसली मुझे रीलोड करना पड़ेगा पेज को बार बार, क्योंकि मैं ऑटो रीलोड इनेबल नहीं है इसमें। अब मैं इसको जैसे ही देखो बड़ा कर रहा हूँ तो ये एस एम ब्रेक पॉइंट जैसे ही हिट हुआ यहाँ पर, जो कि हुआ अराउंड सिक्स सिक्सटी वन, जितने भी पिक्सल्स हैं वो आप यहाँ से देख सकते हो, सिक्स फोर्टी पिक्सल्स। सिक्स फोर्टी पिक्सल्स के बाद क्या हुआ, ये ऐसे हो गया, ठीक है। और अगर मैं चाहता हूँ एम डी पे कुछ और हो तो मैं एम डी कोलन करके लिख दूंगा। मैं चाहता हूँ एम डी पे बैकग्राउंड हो जाए, मान लो, मान लो स्लेट हो जाए, ठीक है, मान लो स्लेट हो गया, तो क्या होगा कि बी जी स्लेट मैं इसको रीलोड करूँगा ऑब्वियसली यार। तो सबसे पहले रेड हुआ, फिर जैसे ही एस एम वाला ब्रेक पॉइंट आया तो पर्पल हो गया, फिर जैसे ही ये वाला ब्रेक पॉइंट आया स्लेट हो गया, ठीक है। तो मैं अपना अपनी मर्ज़ी से अलग अलग डिवाइसेस पे अलग अलग चीज़ें कर सकता हूँ, ठीक है। एंड ऑब्वियसली ये चीज़ प्रैक्टिस से आएगी, आप इतनी ईजिली नहीं कर पाओगे। तो मैं आप लोग को ना एक बहुत ही सिंपल सी चीज़ बना के दिखाता हूँ। तो मैं क्या करूँगा कि ये जो मैंने बनाया है अभी, मैं इसको मिटाऊंगा, ये डेव को ही तो जस्ट मैंने आपको डेमो के लिए दिखाया था। मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं यहाँ पर कहूँगा कि देखो भाई मेरा नैव बार है, मैंने टेक्स्ट वाइट किया, फ्लेक्स किया। अब मैं चाहता हूँ कि जस्टिफाई बिटवीन हो जाए एम डी पर और फ्लेक्स कॉलम रहे बाय डिफ़ॉल्ट, लेकिन एम डी हिट होते ही फ्लेक्स रो हो जाए, ठीक है। तो देखते हैं किस तरह से दिख रहा है अभी फ़िलहाल। तो देखो जब मैं फ़ोन में हूँ, मैं चाहता हूँ CodeWithHarry सेंटर में हो जाए, मैं चाहता हूँ CodeWithHarry सेंटर में हो जाए, और वो कैसे होगा, मार्जिन ऑटो लगाकर। तो मैं कहूँगा कि लोगो में एम एक्स ऑटो लगा दो, क्या कर दो, लोगो में एम एक्स ऑटो लगा दो। लेकिन ये सिर्फ लगाओ कब, जब हम फ़ोन में हो। और एम डी में क्या कर दो, एम डी में एम एक्स को कर दो, क्या, एम एक्स को ज़ीरो कर दो, ठीक है। तो अगर मैं ये करूँगा और रीलोड करूँगा तो आप देखो कि ये सेंटर पे आ गया, ठीक है, ये सेंटर पे आ गया CodeWithHarry. बड़ा करूँगा, बड़ा करूँगा, बड़ा करूँगा और ये देखो ऐसा हो गया। तो इस तरह से आप रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन बना सकते हो। मैं चाहता हूँ ये होम अबाउट अस कॉन्टैक्ट भी सेंटर हो जाए, होम अबाउट अस कॉन्टैक्ट भी क्या हो जाए, सेंटर हो जाए। तो मैं यहाँ पर ये जो फ्लेक्स स्पेस एक्स थ्री मैंने किया हुआ है, मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा जस्टिफाई कंटेंट सेंटर कर दो, जस्टिफाई सेंटर कर दो, लेकिन M D break point hit करते ही क्या करो, जस्टिफाई को क्या करो, नॉर्मल कर दो। अभी जस्टिफाई कंटेंट नॉर्मल करने से क्या होगा कि मैं इसको बड़ा करूँगा तो ये नॉर्मल जस्टिफाई हो जाएगा, जैसे था वैसे ही हो जाएगा। तो देखो हमारा जो यू आई है वो रिस्पॉन्सिव हो गया। अब मैं चाहता हूँ इसमें थोड़ी बहुत हाइट ऐड करना, तो मैं हाइट तो ऐड कर ही सकता हूँ नैव बार में, तो कुछ नहीं करना है मुझे, एच डैश लगाना है और अलग अलग जो वैल्यूज़ हैं, एच सिक्स क्या करती है, वन पॉइंट फाइव रैम ऐड कर देती है। आप चाहते हो थोड़ी सी और हो जाए तो आप क्या करोगे, मान लो आप एच फोर्टी कर देते हो तो आपको मिल जाती है टेन रैम, ठीक है, तो ये टेन रैम हो गई, ठीक है। तो आप बढ़ा सकते हो इसको। अब यार एक गलती मैं जो कर रहा हूँ वो ये है कि मैं रीलोड नहीं कर रहा हूँ इसको, मुझे रीलोड करना चाहिए भाई इसको, मैंने फोर्टी कुछ ज़्यादा ही लगा दी। तो मैं एक काम करता हूँ, वन लिखूंगा अगर मैं, तो देखो टेन मुझे यहाँ पर दिख रही है, तो टेन मुझे सही लग रही है, हाँ ये ठीक है। अब आप चाहते हो वर्टिकली भी सेंटर हो जाए सब कुछ, तो वर्टिकली सेंटर करने के लिए हम क्या करेंगे, अलाइन आइटम सेंटर होता है, आइटम सेंटर, ठीक है। तो ये आपको TailwindCSS में थोड़ा बहुत याद रखना पड़ेगा। अलाइन आइटम सेंटर कोई क्लास नहीं होती है ना, अलाइन सेंटर होती है, आइटम सेंटर होती है। तो क्या चीज़ क्या होती है ये तो आपको भाई थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा। But this is how you create U Is यार, कितना बढ़िया है, कितना बढ़िया है, ठीक है। अब आप चाहते हो कि ये क्या करे, जो इसकी विड्थ है, आप चाहते हो कि सॉरी जो इसकी हाइट है, आप चाहते हो ये क्या हो, ये मिनिमम हाइट इतनी रहे और मैक्सिमम कितनी भी हो जाए, तो आप क्या करोगे, एम डैश कर दोगे इसको, ठीक है, मिन डैश कर दोगे, सॉरी not M dash, तो मिन हाइट टेन करोगे तो मिन हाइट इतनी हो जाएगी। तो जब आप छोटा करोगे इसको रीलोड करके तो आपको क्या मिलेगा, कुछ इस तरह का यूआई मिलेगा। तो आप इस तरह से क्या कर सकते हो, रिस्पॉन्सिव यूआईज बना सकते हो और इससे आप कोई भी वेबसाइट लोन कर सकते हो। तो ये तो ब्रेक पॉइंट्स का कॉन्सेप्ट हो गया। ब्रेक ब्रेक पॉइंट के साथ साथ क्या होता है, इसमें और भी बहुत सारी डायरेक्टिव्स होती हैं, जैसे कि अगर आप चाहते हो कि ये सारी चीज़ें फ्लेक्स और जस्टिफाई ये जो है बिटवीन और ये सब आप कंबाइन कर दो तो आप एक अप्लाई डायरेक्टिव का इस्तेमाल कर सकते हो। और अप्लाई डायरेक्टिव मैं आप लोग को बताता हूँ क्या होता है। अप्लाई डायरेक्टिव अप्लाई डायरेक्टिव तो आप क्या कर सकते हो, इन सारी क्लासेस को एक क्लास बना सकते हो। तो आप कह सकते हो कि भाई मैं क्या चाहता हूँ कि ये वाली जो क्लास है उसमें हम अप्लाई करना चाहते हैं ये सब कुछ, ठीक है। तो आप एक क्लास में कन्वर्ट कर सकते हो इसको। तो इतना लिखने की बजाय आपको सिर्फ बी टी एन प्राइमरी लिखना पड़ेगा। तो ये जो TailwindCSS है ये आपको करते करते आ जाएगी, but this is the basic idea यार। I don't want to exaggerate Tailwind C S S too much. हम लोग TailwindCSS की मदद से एक प्रोजेक्ट करेंगे तो सब कुछ आपको समझ में आएगा। एंड रेस्ट एश्योर्ड कि मैं वहाँ पर आप लोगों को वो सारी चीज़ें बताऊँगा जो जो आप लोगों को चाहिए TailwindCSS से रिलेटेड। तो ऐसा कुछ नहीं है कि TailwindCSS जो है बहुत बड़ा एक हवा है, बस सी एस एस ही है। सी एस एस को लिखने का एक तरीका है, ठीक है। आई होप कि मैंने एक अच्छा ओवरव्यू दे दिया आपको TailwindCSS का, और TailwindCSS को हम लोग इस्तेमाल करेंगे सिग्मा कोर्स में इस्तेमाल करेंगे और कुछ अच्छा बनाएंगे आने वाले वीडियोज़ में, और उसके बाद आपको सब कुछ एकदम क्लियर हो जाएगा TailwindCSS। और मैं आप लोगों को एज्यूम ये करके बताऊंगा वो सब कि आप लोग एक बिगिनर हैं। विद दैट सेड मैं Source Code डाल दूंगा गिटहब पे, और आप लोग जो है TailwindCSS को स्टेप बाय स्टेप जैसे जैसे मैंने बताया वैसे वैसे करना। सबसे पहले play dot Tailwind C S S dot com पे जाके करना प्रैक्टिस, उसके बाद ही कुछ करना। जैसे मान लो मुझे नैव बार बनाना है तो मैं नैव लिखूंगा, इसके अंदर लिखूंगा होम, जो भी मुझे लिखना है वो यहाँ पे बनता जाएगा, ठीक है। तो काफ़ी ईजी हो जाता है, काफ़ी ईजी हो जाता है। और जूम इन जूम आउट भी कर सकते हो आप, आपकी मर्जी है, ठीक है। तो काफ़ी ईजी हो जाता है। अब इसमें क्या है कि आप यहाँ पर ये जो सी एस एस फाइल है वो यहाँ होती है, कॉन्फिग फाइल यहाँ पर होती है। तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर आराम से काम कर सकते हो। जो काम आपने यहाँ करा वो प्रैक्टिस करने के लिए आप यहाँ कर सकते हो। आने वाले videos में हम लोग ये भी देखेंगे कि यार TailwindCSS को इफ़िशिएंटली किस तरह से यूज़ करना है। वैसे आप ये जो तरीका है ये बिल्कुल प्रोडक्शन रेडी तरीका है, आप आउटपुट को फाइनली इंक्लूड कर दो, आपकी वेबसाइट रेडी है। बट आने वाले videos में हम लोग ये देखेंगे कि अलग-अलग तरह की टेक्नोलॉजीज़ के साथ टेलविंड को कैसे यूज़ करना है। तो आई होप कि आप लोग इस कोर्स को एंजॉय कर रहे हो। बहुत कम लोग सिग्मा बैच ओपी लिख रहे हैं कमेंट सेक्शन में, बट दैट्स फाइन। जितने भी लोग बने हुए हैं इस कोर्स में उनको एक बिग शाउट आउट, क्योंकि यार आप अगर सत्तानवे videos देख रहे हो तो भाई आपके डेडिकेशन को हेड्स ऑफ है। हाँ, मेरे वीडियो, मेरे भी डेडिकेशन कहीं ना कहीं है यार इसमें, इतने सारे videos मैंने बना दिए, बट यार पैशन है और एक सपना था यार, यहाँ तक हम आगे आ गए। सौ videos जब हो जाएंगे तो एक टाइम में मैं सोचता था कि यार सौ videos मैं बना लूँगा क्या, जब मैं बनाने वाला हूँ सौ videos, मेरी फीलिंग अलग ही है यार, पता नहीं कोई समझेगा कि नहीं, बट एक अलग ही लेवल की फीलिंग है। आई होप कि मज़ा आ रहा है आप लोगों को। कमेंट सेक्शन में लिखो। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.